मैले सुस्तरी बने थाई किये स्वेम्बर को आय जाना रोक न सकीन न? थाई अचमित बाय त्योक शरी दुने दन उनका अनेक भाई अरू करण, सकुनी, अस्वत्थामा, जैद्रत, सल्य, कृतबर्मा, सात्यकी, सिसुपाल, जरासंध, इत्तिक प्रत्युगी हरू अतिती सालाम अचन वेश्मा, द्रोण, क्रिपाचारिय, बलाराम आदी, माननी अतिती गण आई सेगे काचन अंग, बंग, कलिंग, चोल, पांडिय, मगद, कोसल, अस्तिनापूर, भाद्र, कमबोज, गांधार, आधी सब्बै राज्जी हरू का बिद्ध्वान पंडित हरू आई पुगे अब इस्तगन को कुरा गरियो बने उनियरको घोर अपमान होने चा उनियरको सम्मिलित सक्ति अगी पांचाल देशले हार मानने परने चा पांचाल माती घोर बिपत्य आई परने चा अतहा देशको मंगल तथा सम्मान राकना का निमती स्वेमबर सबा निर्दिष्ट तिथी बार लगनामा अनुष्टित होनू नै उचित होने चा एछ बाहिक और कुनैं उपाय चाईना मन मनरे सोची रहे देशको बिपत्ति आगी क्रिष्णा को बिपत्ती कही लेपानी महत्तारों नसक्तैनाpark क्रिष्णा नाइ बिपत्त्ती सम्मुख होने चे तरा ति बिपत्ती कती कस्ट करूने चा योकुरा मोब आयक और कसलिपो जान्दा छारा मैले देरगर निश्वा सोलेर भने कुराए उटेयो तेसी पनी चीर कुमारी रहने थिये येस स्वयमबार को सरत मा कोही पनी उतिवना मुने चाईनन अतहा कुमारी ने रहने चुँ बस देशको बिपत्ती टारने चा पांचाल सत्र सुन्नी होने चा भाईले बाने इस्तु उनपनी संबब चा उन्हारू ब्रह्माचारिनी को कठोर साधाना माय जीवन सुरुगार्न पारने चा शुख दुख सबे इस्तितिमा निर्भीकार रहन पारने चा जे भायो या जे हुना गही रहेको छा पेश्मा मालाई एदी कही गार्नों चाईना बने फेरी बिचलेत कीना उन्हारू तर मनमाती असुली भरिये भायको धिहन पने एस्तरफ खीजीयो उनको रिदेमा पिडा भरियो मन परिवरतन का निमती भनेवनले क्रिष्ना हीडा कक्षेमा जाओ पिता प्रतिक्ष्यमा होलान क्रिष्न लाई प्रणाम गर्णुछ उनी आर्या बर्थ का स्वेष्ट बेर ज्यानी कृष्ण जस्त महान बेक्तितो को गारी माले सानुब बनाए दी ना। मेरो यो असुब द्रिष्टी उनिमाती ना परुष। मौ कहा उनको प्रिया सक्षा को प्रस्ताप आउना साथ उनि बिते। इस बिपत्ति पची पनी क्ये कृष्ण ले मेरो अनुवार हेरना चाहालन। अचानक अम्रीद को धहारा जस्तो केही कुरो कानमा बहयो जसले अंतरसम्मा इस्पर्श गरी देयो। अबिमान निमेश्वार मा बेलेन भायर गये। साथ्चे क्रिष्ण मुहमंत्र जान्दासन मंत्र मग्द मा प्रणाम गर्ना का लागी उठे। फेरी मुस्कान का साथ भने उनले तिम्रों भक्ति भाब को मुद्रा बंदा। तिम्रों अभिमान पूर्ण आलेक मेरा निमती अधिक काम्मे होने छा। तिमी साइद जान्दे नव। नेर्मल अभिमान ले सुन्दर अनुहार लाई और सुन्दर बनाय दिन छा। पांडपर को द्रोगटना जनेत मृत्तु को सम्चार सत्य औस या मिथ्या। तिम्रों अनुहार मा यो अपमान भरे को अनुपम देखना पावने थियाना। तिम्रों मुक्षबा देखे पाची पांडपर को बिच्छेत को दुख पनी भूले मैले। धेरे बेर्चमा छाचल के एका आसुहरू गाला को पाटा भायरा गंडस थल्सम्मा बहरा आये। स्वचे मेरो एस दुखमा के क्रिष्णा खुशी भ पाहिले पनी कातर जस्तो लोक लोचन को अंतरालमा मर्न सकते नौ। एदी पांडपरू तिसे बेर्थमा लहाग घरमा जिवंते दग्द भायरा मृत्त्युको मुक्मा पारे भने यो उनिहर के मुर्खता को परिणाम होने चा। क्रिष्णा को सका। एदी इस तो मुर्ख तब क्रिष्णाता उबंदा पनी अधिक मुर्ख क्रिष्णा की सोच्छो की मा मुर्ख हूं। क्रिष्णातर भाहरना साथ मेरो मनले भने अर्जुन आउने चन। प्रण राखना एस घौर अपमांड्र विपत्ति बाड़ क्रिष्णा लाई उद्दार गर्ना अर्जुन आका चीमलेरमा परमे सोलाई प्रणाम गर्दे थिये। उच्छब को सोरों दिन होयो तेसे दिन को ता प्रतिक्षा थियोनी ब्रह्मा मुहर्तमा उठेरा उद्यान को सरुबारमा इस्टान गरे पसी सोर्णा निर्मीत पार्वति मंदिरमा पूजा गर्ना सक्खे और संगा गए तब सम्मा मा सन्यासी निजस्ताई देखी रहेगी थिये। सम्पूर दिहनाई निरावरण उन मुक्तक केश रासी जो सागर का तरंगा हरु भायरा प्रिष्ट भाग मा लहराई रहेगा थिये। मेरो एक मात्र धिहान पार्वति को पाव पदमा मा थि थियो दिप दा पति रुप मा बारन गारें उनी नाई एदी जिबनत जालेरा मृत्तो मुक्मा पार्यका होन बाने किये मेरा निम्ती ये अपमान को कुरा होई नरा। फेडि मेरो जिबन धारन को अर्था नेक्ये हो अर्जुन भाहेक आर्या बार्तमा और कोही प्राण राखनामा समर्त ब पुजारीले त्यो फूल उठायरा मतरप बढ़ाये अभिष्ट पूर्णा उनेच एही संकेत हो उनको हेर देवी हासी रहेकी छन अंतरबाट न पुकारी सम्मा उनी हास्ती नन अब सुबफल निश्चित छुरुन अर्जुन आउनेचन अबस्चे आउनेचन प्रशाद श उने फार्की रएकी थियन बडाटाम स्रीराम संगा भ्येट भायो तेहींन वेर चार नेतら आरको मिलन भायो आजडா देवी प्रैंगण में अर्जुन संगा चार नेत्र आरको मिलन उनेचहल तरा कसली बनन सकचो अर्जुन जिवित छन याच हैननन मन फेरी उदास। अर्जुन संगा भेट भायना तरह हर गाड़ी सोची रहे थें अर्जुन आउने छन। अमरा चार नेत्र अरकोपने मिलान उने शा, मेरो जीबन धन्ने उने शा, तरह उनी आये न। सती सिता मेरी आदर्स हुन, उनको जीबन को कथाब पड़ेरा मा उनकी भागती ने भाही सके कि थियें, उनका आशु आर्मा अपनो आशु मिलाई, उनके प्रेम मा डुबे कि थियें, तरह उनी संगा अपन तुलाना कीना गारूमा, उनी जस्ती निराब रहेरा एंत्र नामा जली जली की मा बास्न सकुली, उनी मै यसी नारी रगु कुल तिलक रामचंद्र की प्रान फ्रिया जाना की, आनी मा पांचल राजकन्य या गेसे नी, मेरा कुने पती छनी या छाईनन, त्युपनी था अचाईना मालाई, उनको जीबन को हर घटना कीना बितलारा मेरू जी अचाई जाना पांडवर्ग कुने पत्यो थिये न, अब कुने अतिति आउना बागी थिये न, पांडवर्ग निवास सरुप, निर्मेत त्य सुन्दर रा अडमर पून भावन नितांत खाली थियो, पांडव यदि जिबित भाए, अईले सम्मत आई पुग्रेने थिये, पुर्वार धमानाई हुने चा स्वेम बर्षबा अब आउने कुने संभावरां चाई न, राजपत को किनार किनार मा ब्रिक्षियर रुप्य का थिये, नबेन पत्र, पुस्प, एबं फलहार ले, ब्रिक्षियर अलंकार मंडीत, नारी अरु जस्ता सभीत भाएरे का थिये सुकसारी का कोईली आदी चारा हरुले राज महलमा भाहिर हेको उच्छब को संकेत पाई रेका थिये, मधूर स्वरमा जनमनलाई अकर्शित गरी रेका थिये, उच्छब को संगीत मा सोर मिलायरा मानाउं उनिहर पनी अपनो करते बेपालन गरी रेका छन, अतिती भवन आजको नुरते गित मा अपने योगदान दी रहेका छन, उद्यान मा सक्खी अरु संग पन्च बिहार को किनारे किनार भाहिरा फर्की रहेके थिये, आज एतित पत्तु लागने ने छाकी पांडब अरु फर्कने छन या छाईनन, ब्रिक्चे लाता अरको बेच बाट पन् रंग सालामा नर्तकी अरु नुरते गरी रहेका छन, बेबिन रंग अरको अलोक मा सजित पन्च बिहार अहिलिपाने तेसेरी ने जगमगाय रहेको छ, द्वार देसका तोरन रंग बिरंगी पुस्प अरु द्वार मंडीत छन, सोर्न थालमा पुस्प हार्डी येर अतिती भावनलाई देखेरा लागियो पांडा बरु आउदई होलान अबस्य आवनेशन, अतिती भावनमा त्यु कस्तु मनुरम मुर्ती हो, रंगी बिरंगी पुस्प उद्वानमा नीलो मेग बाड़ने कुन युबग होन उनी, अरुण मैले ठीक संगा देखी रहेकी थ मुक्राची कस्तु मलान देखी देखी देचा, कि साचई अर्जुन्र उनका चारेवाई भारकेर आउनेशन, क्रिष्ण कसरी प्रतिश्यामा बसेका छन, सुनासात मेरा नेत्र द्वया असरु सिक्त भाई आये, धाराना औरु द्रडभायो की मेरो पार्वती पुजन सफल आमरो पाउको चिन्रेंग चिन्रेंग ध्वनी सुनेरा क्रिष्णा पानी पाथ मा आये, मला देखेरा बने क्रिष्णा एस प्रतिविमा मनुस्यले नाई सरबातिक दुखा पाउँचा, किनेकी सुखामा बसेरा पानी उदुखा रा आपत को संका गर्चा, दुखामा लेन रहेरा पनी केही मानिशर सुखा को कलपाना गरचन। ओ दुखामा पनी सुखा लुकेको उन्च तिम्र नेत्रको आशु तेशलै प्रमाणित गरी रहेकोचा। मैंले अस्त्रुल नेत्रा उठायरा कृष्णाला हैरें। उनले मृद मुस्कान का साथ भने तिम्रो एस अस्त्रु बिंदुले उदीत सुरिय का सिंदुरे रक्ष्मिया रुलाई प्रति फलीत गरी रहेचा। तिम्रो मुखमा स्भाब बढ़ाय रहेचा। एसले। एसी कारण एस अस्त्रु कान्कुपकानी मुल्ले बढ़ी रहेको छा। सुरिया रास्मिस्वयम महीमा मही भाह款 रहेको छा। अथी रमानिंआ भाहِरेको छा। आटहां जीवानमे अस्त्रुको पणी मुल्य छा। दुखका पाची सुकत मिस्चित चा, जो घटित होना गै प्रणायम गारें अपनो दुखा को आरखे चड़ाई रहे कि थियें आजा उनलाई दुखा सिवाये मेरो रिदे मा अरु क्याही थियें ना एती गारे पची रिदे क्याही हलका भायो एसते अनुभप गरी रहे कि थियें शोन निर्मित मंचमा प्रत्योगी राजा हरुले आसन ग्रहण गरी शके गथचन uzmaqišत शमक्र सवाष्तल चाढंदीले मंडी थियो सुन्द चादी का तार अरु बाट निर्मीत जल्लर चम्किराई कुछ प्रत्योगी राजा महाराजा खुबे सजी अरा बिराज मान छन सबै आफुलाई क्रिष्णा योग्य माने रा अल्ला दीच छन पंडित बिद्वान और बिशिस्ट आशनमा बिराज मान छन ब्रामन और का निम्ती अलके ब्यवस्ता गरीको छा नगरका दर्शक अरुड पूर नारी अरुका निम्ती बसने अलके ब्यवस्ता छा उनियारु सबै सुन्तर बस्त्र रा अलंकार अरुले सजी छन उनियारुको मन्च एस प्रकारले निरिमित छाकी सबा इस्तल्लाई इस्पष्ट देखना सकुन तर उनी अरुलाई भने अरु कसाईले देखना न सकुन तरम्म मैले सबेको सम्मक उपस्थित होनु पार्णे छा किने कि मा स्वेम बरा मैले सबेका अगी प्रदर्शित होनु छा मेरो रूप सबा देखेरा प्रत्योगी स्वेम मा सक्ती संचार उन सक्ने छा सखी अरूले बिबिन प्रकारले सजायक थिये मलाई सुब्र बस्त्र सुब्र पुष्प द्वार समक्र दिहा मंडीत थियो दरपण मा स्वेम अपनो प्रति बिम्बहरे मेरो दिहाको पाद्म गंधका साथ चन्दंद्र सुवासित अत्तर मिलेर सम्पूड सभाइस्तलाई सु सखी अरूका साथ पुष्प सभीद डोली मा बसेर द्रिष्ट दुम्नाका साथ मैले सबामा प्रेवेस गरें बाहिको निर्देशनमा डोली बाट बाहिर पाव निकालें मेरो उपस्तिती मात्राले सम्पूड सभाइस्तलमा एक मधूर गोंजन भारियो युवक इस्त्री पूरु सबस्तब्द भायर यस्यामाल सउंदरेको निरिक्षन गरना लागें द्रिष्टिल जोकायर मसुस्तरी निर्दिष्ट इस्तान तर्प बढ़ना लागें एतिका पूरुस अरूले लोलुप द्रिष्टिले हेरी रहादा लाजपनी लागी रहे कुथियो इच्छा भाहिरे कुथियो अपना अनुहार ढाकू मानेरा शांचे इम्मान को कुरा बुजे जस्तो गरी सबा इस्तलमा सजीत पुस्प कुंडा अरुलाई छोडेरा ब्रामार आरु एक साथ मेरो चारी तर्प ढाकेरा ओडना लागें उपस्तित राजन्य बर्गा को द्र कुर सब्दारु एक त्रित भाहिरा ब्रिदु बतासकु ब्राम स्त्रिष्टी भाहिरे को थियो कुने तरहले मैले मान्च सम्म पुगेरा आसन ग्रहन गारे ताव द्रिष्ट दिम्नले नमस्कार पुरबक स्वागत गारे हे समवैत उच्च कुल संभुत राजमंडली इनि हुन मेरी बहिनी बार बाणिनी कृष्णा इहारुले इनको सरीर को संदर्य अवलोकन गर्ण वायो इनि केवल आर्या बर्त की स्रिष्ट सुन्दरी मात्र होईनान सर्व गुण संपन्न पनी चन स्वल्प भाशिने उना हुदाई पनी विद्यावती चन विचार सिला चन श उपस्ती चन क्रिष्णा स्वेम्बरको सर्त संग इहारु परिचित वनुँँछा है समवेत बीर गाण हजुर अरु सबै द्रोपती संग बिभाहक निम्ती उत्चुक वैर आउनुवाय कोछा अब इहारु समक्षिय लक्षियार धनुस बाण राखिये कोछा क्रामागत प फेर एक एक जाना प्रत्युगी अरुको परिचे दिने गए द्रिष्टा दुम्नाले तर लजास बस कसे तर्फा द्रिष्टी उठावना सकी नमाईले देश परिचे को करम बद्धतामा मेरा अभिष्टा पुरुष को कते नाम थियोना तरमा उही और द्रिष्टे को संब पन गरेरा पराजित होधे गए कसेली पनी सर्थ को सम्मेजन्नी गरना सके नान कतिता धनु उत्तुलान मानाई असमर्थ रहे अहात्र बिश्मीत बिवाद ग्रस्त एक पची अर्का बीर अरु फर्क नदे गए नगर का दर्शकर सोचन लागे धनुर बिद्ध्यामा बीर स सर्थ लाई यता होत राखे कि उनी राजका न्यालाई चीर कुमारी ब्रत अब लंबन का निम्ती बाद्धे पारना चाहांचन सबै सक्यर एही सोचेर हाय हाय गरी रहे का थिये तर मावाने सोची रहे के थिये जगत जनेनी पार्वतिले मेरो प्रार्थारा सुनलीन अबस् सार उनले अर्जुनला इहां पठावने चिन अईले समा मजस्तै अभागी नी बर पुर्भा नारी को सम्मान राखना का निम्ती कुने अरक पुरुसलाई उनले जय बनाई नन एदी कोही जय भाय का भाय के गर्थिमा बाद्धिभायर पिताक बचन राखना लाई मैले ती बर कुरुप मा बरन गर्णू परने थियो मेरो सत्ति दार्बन नस्टा होने थियो मनमाने मलाई संतोस लागी रह क थियो सबा इस्तलमा पराजय गलानी रहतासा को दिर्ग निश्वास बढ़ते जांदे थियो बेर्थाय में कही प्रत्योगी हरु नाना प्रकार को कलपना जपना गरी रह का थिये कसेले येदी यो प्राण पुरा गरे भने पने बाल पुरबग मालाई खोशेर लाई जाने यो जाना पनी बनी रह को थियो मेरा सक्खी अरको को उत्वल बढ़ी रह को थियो तर मेरो मन बेथाले भरी दे जांदे थियो मेरा सखी अरको इकामातुर अरका आगी पाप द्रिष्टी सम्मुक यती समय सम्मा बस्ची रहनु पारेको कारण मैले आफेलाई दिख्कारी रहे के थिए मालाई अफु कलंकित भायरेक जस्तो लागी रहे के थियो दाजु द्रिष्ट दिम्ना पिता दुरुपद अने गुरुजन मेर भविश्यक चिन्तामा विशात पूर्ण रिदे लियरा बसे का थिये तरह मैले देखें यादा भरु बीच बलाराम संग क्रिष्ण प्रफुलाताक साथ सारा द्रिष्य उपवग गरी रहे का थिये क्रिष्ण का निम्ती ता क्रिष्ण को मन मा केही पने चिन्ता चाईना कुने उद्वेग चाईना बरु परक्ष्य रुपमा क्रिष्ण का परियास गरी रहे चान पनने कुरामकुने चान दे चाईना स्वेम्बर सबाको शेश परिनेती का निम्ती स्वेम्लाई प्रस्तुत गज़ी रहे के थियें बस कही फ्रार्थी बाकी छन आबा सारा निरास बीच नवविदित सुरिय समा तेजस्पसी अने अस्ता सुरिय सद्रिस कमनिया कांती युक्त स्वोर्न कबस कुंडाल बिहुशित एक बेर पुरुस लक्से ब्यत इस्तल को निकटायर उपस्तित भाये तेज़ परम संदर्य बात बेर पुरुस को रोप्र आभालाई सबी मोहित भायेर हेरी रहे का थियें कति लेता द्रोप दिलाई पाउने अपनो लाला सालाई ने भूलेरा कामाना गर्ना लागे की यही पुरुस ले नाई लक्षे भेद गरेर क्रिश्णाले प्राप्त गर अजानक रिदे गति बड़ेव स्वचे एदी इपरम रुपवान युबग जय भाये बने अर्जुन बाहे कोई होई नान इई पारवतिले अन्थीम छण मा मनो कामाना पुरा गरी दियें इनिने नै कुन्ती पुत्र हुन कुन्ती पुत्र सिभाये लक्षे भेद अरु कसल गरना सगलान रा स्वायद एक छण का निम्ती मैली पनी एही कामाना गरे इई युबग जय हौन बिर युबगले कमनीय ढंगामा धनुस धारन गरे ताद चड़ावन की लगे का थिये सारा सबैस्तल हर्ष र करतल ध्वनी द्वारा निना दित भाय उठ्यो युबग अरु उठ्वायद भाय ताद चड़ावन अगी उनले शुर्य देवले नमसकार गरे सबेले स्वाचे बस इवग अब जय हुने ने छन द्रुपद राजकन्या उसेले प्राप्त भायको समझनु पर्छा अचानक दर्श करूमादे कसली बने इई बिरकुद परिचे स्वेम्बर को सर्थ सकी फ्रार्थी उच्च बम्षागा चायनन मने लक्षी भेद गरेर पने क्रिश्णा ले पावने अधिकारी हुना सकने चायनन द्रिष्ट दिम्नाले अचानक उच्च शना मने प्रत्युगिताको नियम प्राडमानाई इस्मस्ट गर्येको थियो सद कुल जात न भई मेरी बहीने लाई कसली बरण गर्न सकने चायनन शारती अधिरत एवं राधा पूत्र कर्ण जतीने ठूला बीर भाय पनी मेरी बहीने चंगा उनके विभास सम्भव चायना द्रिष्ट द्मनाको कुरा सुनेरा कर्णाले चुपचाप धनुसलाई एथा इस्तानमा की दियो तेस निराब अभियोग लाई साच्कातकार गरना सुरिय प्रस्तु थियाना कर्णा अपनों इस्तानमा फार के रगए एक चोटी उदास आखाले मतर पहरे कर्णा को त्यो विशाद ग्रस्त द्रिष्टी पनी यती मनुरम थियो की सकी अरले अपनों होस्ने हराए म मलाई लागयो यस विशाल सभा इस्तालमा कर्णा को अपमानमा म पनि कहिता दाई हो असंकी राजा अरूको पराजा र कर्णा को अपमान का निम्ती स्यमबर को यो अभुथ पूर्प सर्त नए दाई हो तिसु वैपनी अंक्शिदार कीन चायना रा मेरा कारण ले एथिका बीर पुरुशर दुखी भाये विशेस बम्स परिजय को विशेलियेर कार्ण अपमानित भाये अथा मेरो मनमा पस्तचाब जली रहेक थियो बास्तमा ये स्वैम्बर को आवसेक्ता नहीं किये थियो मा बरपुर्वा सबेद जान्दशन यपनी सबेले जान्दशन की स्वैम् कमशी हुईनन यो था हुदा हुदा हुदाई पनी सभीको समुक आफुलाई प्रदर्चित गरेर अरुलाई प्रलोभीत गर्ने किया आपसकत थियो उनलाई सुंदर द्रव्व्य प्राती हर मनिस्य आकरशित हुँँछन र तेसलाई आपनो बनावने स्वोपना देख्षन उचीत मार्गाबाट न भय अनुचीत मार्गाबाट भाय पने तेसलाई आपनो अधिनस्त बनावने चेस्टा गर्चन लबातुर मनुस्या तबसम्मा बूजना सकते नन की तियो सुन्तर बस्तु प्राप्त गार्ने सकती रा सामर्थे उसंगा छाया छायना सारा चेश्टा रूपा छी पनी बिफल बायरा दुखी हुन चाऊ अतहा आज लाकाउं राजाहर को दुखा को कारण मनाई हू बीर करणा मस्तक नत गारेरा सुस्तरी फर्की रायका थिये मैघखंडालाई धेद गारेरा सुर्यद्य पुनाप्रकाशित भाय साबैस्तालमा करणालाई और अपमारीत गारना का निमती कटुगती गरी रायका थिये कसेली भनेव इने हुन अंगेश कवरब बंदु करण राज बेर अर्जुन का एकमात्र समकक्षिय योद्धा तर पित्री परिचे बाट बंचित अतहा लांचित भए शारती अधिरत कपनी बास्तमा सुनींच उसका पालित पूत्र हुनी अर्थात बेर करण अबैद संतान नावे अरुक्ये जसको पित्री परिचे छाईना उँ अरुक्ये नहीं उनसक्षर अर्कोले मन्त बेदियो करण मौन अगी बढ़दे गाए सारा टिपने अर सुन्दे गाए नेरिपिकार भावले सबे ग्रहन गरे सबे सहे अपनोकुने लाब नहुदा पनी कही मानिसर अर लान्चीत होनु करणाको यो बिवाद ग्रस्त रूपले मेरो रिते अलाय करूणा रशाहन भूतिले भारि दियो मैले मन मने भने बेर करणा तिमरो यो अपमान र लान्चना एसमा एथी मेरो सान पनी भूमीका भाय मलायच्या मा गरनू तिमरो अपमान को जौला मा रिते इस पाची अभा लांचानार अपमान को पालूम मेरो हो बर बर्णे नी क्रिष्णा का निम्ती इस प्रितिविमा कुने बर छाई न यो किये कम लांचाना का कुरो हो कर्णपचे सिसुपाल, सल्य, जरासंद, आधि बीर अरुले प्राजित भायरा भागी को निन्दा सहे सबई प्रार्थी अरुले मेरा पिता को सर्तलाई धिकार न धाले क्रिष्णा का निम्ती और कुने छेत्री ये प्रार्थी को अवसिस्ट रहे न अभ, स्वेम्बर सबाब भंगाऊ न सक्छा, पितार दाजु चिन्तीत र बेपन्न भायरा हेरी रहे चन, तर क्रिष्ण का अनुहार सदा जाई, प्रस्फुटित, पुस्प जाई, सहस्या र सरस देखिगोचा बुजें एस प्रिति विवाकोही निस्थूर्तां पूरु स्चन बने क्रिष्ण होनी थी, शेम्बर सबाग करोण परे नतिले एवटी निरिहा राजकन्या को भाग्ये कसरी संकाट मा परे, एसका निम्ती तेल जातर प्रभाप पने क्रिष्ण मा छाईना, कि क्रिष्ण ब बाध्योक ध्वनी बंद बाईशके गथियो, अचानक सबेले देखे क्रिष्ण ब्राहमण अरको बसने इस्तानला हेरेरा मुसु मुसु हासी रहे गथिये, एक तेज दिप्त ब्राहमण युबक प्रार्थिको रुपमा उपस्थितोने अनुमती सभासतले मागी रहे गथ केई राजन अरुले प्रति बात को स्वर उठाये, अपास फुन स्वर्म बने, जहां समर्कुषल च्वेत्रिय बीरले हार माने र बसे, तेहां एक बिख्चु ब्राहमण सफलताको आसले र उभियका छन। फेरी कहेली क्रुद्ध र जर जर स्वर्म बने, इस बिख्चु गळे युद्ध गर्न अब्यस्ता उन्चन। ब्राहमणले सस्त्रग्य भायकाले उच्चारन सुद्धी प्राप्त गर्छन। तर एसको अर्थ यो वहिनकी छेत्रियले अब्यास गरे भने सुद्ध पाठ गर्न सकते न। या ब्राहमण धनुर बिद्धामा पार दर्शित देखाऊन सकते न। ब्राहमण पर्शुरामले यदी प्रतिविका च्वेत्री अरुलाई परास्त गर्न सके बने ती युबग कीन बिजय उनन नसकलान। जान्मा वैन तर कर्म र साधानलानी मनुस्येको बेक्तित्तोको निर्धारन गर्छा। अतहा इए अत्येंत उन्दरियोवत ब्राहमण युबग निर्धोंद्वा प्रतिवितामा भागली न सक्छन। पंडितरको अनुमती पाची युबग लक्षे भेतको मन्डव निकट आयराम उभिये। उनको रुप दर्शन गर्न साथ मेरो नैरासे पूर्ण रिदेमा एक तेज स्रोत बहन ल क्रिष्ण रा क्रिष्णालाई नमस्कार। सबेले बिश्मेले भरियर सोचे क्रिष्ण दिब्यद्रस्टा तथा आर्य बर्त का स्रेष्ट पूरसुल अथा ब्राहमण द्वारा उनलाई नमस्कार गर्नो युक्ति संगत हो। तर जुन राजगन्या क्याही च्ण पसाद उ क्रिष्णालाई ब्राहमण इवकले अपनो दिब्वेग्यान को परिचे दिएको छा। जवसम्मा प्रण पूरा गरिदैन तवसम्मा क्रिष्णा पांचाल देश की राज कन्या हुन। कुने पनी नारी उमेर जाती धर्मार देश बंद माथी उनी पूरुष द्वारा बंद निया उन्चिन। कारण नारीको जन्म सक्ति अंग्षबाट भायको हो। सक्ति पुजन बीना बीरको परिचे असमभवज अथा इया ंग्यानी उवक ले क्रिष्णा प्रणाम गरे रा सक्ति माथा को बंदा ना गरे। सभावा सभ़ी क्रिष्ण को प्याक्याम संतुस्टव आए। इसता ज्यानि योभग प्रती मेरो मन पन स्रधाले भरियो। मन मने सोचन लागें यह योभग vyष्ण येथी संभेदन सिल्खीन, अकस्मात कोलाल रा तालीको गड़ गड़ हाटले सबाइस्तल प्रकम्पित भायो। सबै बिस्मीत, स्तम्बे भूत, मंत्र मग्द भायरा ती बिजई बर या अग्यात ब्रामन युवकलाई सहज्रा श्वाभविक भाबले उभियको हेरी रहे। सबैलाई उनले पुनहा प्रणाम गारे पल बारमा क्रमसह पाच तीर छोडेरा चक्र इस्तित कनक मेनको नाइन भेद दुगारेरा तेसलाई भूहमीमा जारी दिये चारे तीरा अनंदक ध्वनी गुंजियो। सखी अरू अर्गे थालीली एरा प्रस्तूत थिये संखा उलुध हनी बेद मंत्रा रब्बाद्ध संगीत को अईके तानले आगासर प्रतिवी सबई प्रकमपीद थियो। मैले देर सर्मा भाने भाई मत देरे दिन देखी अर्जुन प्रति समर पीच्छू आज आरू कसे को बरन कसरी गरू। पस्ती चन उनी पिल्लम्ब नगरी पिता को सत्ती को रक्षे गर और पूत्री को करतेबे पालन गरू। नत भायो। ती ब्रामण को अनुवार हैरना पने संकोष भाहिर हायो। युबक को सुकमल पाव युगल तरफा द्रिष्ट निबद्ध गरेरा बारमारा पहिरावना उद्यत महाये। सकी नितम्मिनिले मृदु सर्मा साचेत गराय दिए। राजकुमारी की गर्णों उदेशा। कसको गलामा बरमाला पहिराउंदों उदेशा। इनी क्रिष्णा हुन मा लज्जा बस संकोष बस पसी हटे। देखें अगी पाची चारवटा पाव हरू एक समान पदमसरह इस्तित छन। दुबेको पाव युगलमा एत्तिको सम्मेता क्रिष्णा का पाव हरू कुन औनी ब्रामन का पाव हरू कुन हुन। मुखतर पन नहेरी इपाव हरको अंतर पावने गारू बाद्देभाईर ड्रिष्टी उठाएं। मले लागयो इनिलकमल नेत्रबायका क्रिष्णाले मग्द भावले मलाई हेरी डएक छन। अनुभारको गठन केई भिन्ना चा तर नेत्रदवया। एकदम एकै किसीमका युपनी क्रिष्णाकी माया हला। मानवित्र कसैले भन्यो हे क्रिष्णा। तिमी सबैमा बिद्धी मान चाओ। तब सक्खा अर्जुन रा इब्रामण युवखमा पनी तिमीने बिद्धी मान चाओ। अथा जो अर्जुन होन ति बेर युवखमानी उही नही होन। इनमा पनी तिमीने चाओ। अतहा, मा इब्राहमण इवभाक मा अर्जुन लाइने हेरेरा, मानेरा उनलाइ बारन गर्छू। आज देखी, इवभाक नै मेरा अर्जुन। जसले क्रिष्न को इष्णीहा पायको छा, उनेता अर्जुनुन। मनमन स्थेर गारें स्वामी संग अनरोद गार्नेचो क्रिष्णा लाई आज देखी सखा भनुन उनी मेरा मुक्तर पहरेरा म्रदु म्रदु मुस्किर राएक थिये अब बुजें कि क्रिष्णा को मोख औने ती यूबा को मोख मा क्या ही सामन जस्य थियो जसको कारणले प्रतम द्रिष्टी मानाई मलाई यूबाग परिची जही लागे को थियो निके अक्रिष्णा पनी गरेका थिये बस्तमा क्रिष्णामा एक अधभूत आकर्शन सकती चा उनको सरीर को कोने अंग्सेहर्दा प्रतिविको हार दुख संता बाट बेमक्ती मिल्दाशा अथा क्रिष्णा प्रती जतीने अभिवान रहे पनी उनलाई देखने बित्तीके मस सबै भूली आल्दाशु मेरा बावनाक स्त्रोत प्रतीहात बायो क्रिष्णाले मधूर आमोध पूर्ण स्वर्म बाने क्रिष्णा प्रार्णाम देखिना इस्तु ब्रह्मा पार्णुचित होईना आखा उठाई अनुहार नहेरीकी भाये अईली सम्मामा बार्माला मेरो चातीमा जुन्दी रहेको ने थियो अनी अबरिचित बिर इवग एकै छिणमा मेरो प्राण संहार गार्नामा प्रस्तुत उने थिये क्रिष्णा तिमी दूर दर्शीनी हो अगिलतिरा हिर्दै पात्मा एन्नो तिम्रु धार्मा हो अब सम्मुक हेर बिर इवग उभियका छन बरन गरा बिचार कैली सम्मा धहिरी राखेर प्रतिष्चा गर्ने उनले सबाबीज क्रिष्णा को यो बिनोध मलाई अप्रिय पनी लागियो तच्छुना बिर इवग को गलामा बार्माला पहिराई दिगे समक्र सबाइस्तल मंत्रु चारण, बाध्य, उलुध्वनी औनी अनंदो लासले बिनोधेत भाई उठियो अब सारा द्वन्द को समा नान भायो दरिद्र ब्रामन होँन चहे क्रिष्णा का स्त्रादा भाजन उनी बेर इवग होन अथा इने संग निर्द्वन्द जीवन को पात्मा अग्र सरूनेशू तर संगर्च बिन की कहीं जीवन उन्छार फ्यरी मेरो जीवन अग्रीर कास्ट को संगर्च को कारण उत्पन्न इस्पलिंग द्वार जसको जन्म भायो उसको जीवन को यो चरम फाल बिना संगर्च कासरी संपन्न होने अकस्मात पराजित एबम कामातूरर राजगाण बीर इवग करुमा थी आक्रमण गारेर मलाई बलपूरवा घरन गार्ना का नेमती एकजूट मायर अगी बढ़न लागे तर मेरा स्वामी का बिशाल सरीर दारी व्राता भीमले ठुला ठुला ब्रिक्चेर उकेलेर गदा सद्रिस गुमावन लागे सबई प्राण बचायर भागे दुरेतन करण असो थामा जरासंद अधि सब्बई पराजित भायर फर्कने समय म तथा मेरा सांत स्वामी माथी कुरुद द्रिशले हिर दात केटना लागे एस अपमान को प्रतिशोद एक न एक दिन अबस्चे लेने साँ प्रतिक्षा गर्नो के समय पर्ची सब्बे सांत भाये मेरा स्वामी और उनका अनि भायार मला लियरा माता कहां जाना का लागी प्रस्तूत भाये उनी अरुकी माता एक चक्रा नगरी मा एकले थियन। उनी संगा अश्रिवाद लिये पचिनाई विभाकारी संपन्ना उनेशा। अथा पाचे जाना ब्रामन मेरा ब्राता रम्म एक चक्रा नगरी तर्फ बनेऊ। पिताले पांचोट रत्तयार गरी दिये। चार रतमा चारे जाना भाई अनी एवटामा मर मेरा स्वामी एक सात जाने ब्यवस्ता गरीयो। तर्फ स्वामी ले प्रतिबाद गरे। अमी बिक्षु ब्रामन हौँ। दिक्ष्या ग्रहन गरेर जीवन ब्यत्तित गर्चाँ। पैदल इणशाँ। अनी पैदल चलेरने जाने चाँ। और प्रिस्चना मेरी सा धार्मिनी बनना गैर है की छन। अता आमी संगा इणडेर जाना नही उचिता उने चा। हो राचकन्याले पाद स्राम उने चा। तरा हामी पांच भाई संगे चाऊ। अता अरनी मार्गा मा कुने बिपत पर ने चाही न। द्रिष्टा दिम्ना प्रतिबाद गार्न चाहां थे अरन्य पात्मा मेरा निम्ती पैदले इन्नु कत्ती कष्ट करूने सा अता उनी दुखी बायका थिये तरा मैले अभिलम्मा बने वाई अब मलाई आपनो धर्म पालान गार्न देव हर इस्त्री का निम्ती यही उचीत हो म कष्ट की हो एके नल बाट जो जन्मियको छ आवसेकता परे बने उधर्मा रक्ष्यका निम्ती अनल मा बने प्रवेश गर्न सक्छे सबे जानाले अब सहर सब बीदा दिन होश मेरा कुराबाट सबय निरुत्तर भाए मैले देखें पिता का आखामा आशु छल की रहेचा स्वभाबत हा उनलाई दुख लागी रहेचे की ज्वाईको रूपमा कहा अस्तिनापुरको राजकुमार तृतिय पांडब सब्बे साचे अनि कहा यी अज्यात कूलसिल बिक्षु ब्राहमन युवग मैरो मनमा पनी उसका नेमती कुने दुख थियाना भन्ने कुरो साच वहीना तर आपन दुख प्रकट गारेरा पितारा ब्रातालाई और दुखी बनावन चाहान नाथे माता पिताको आक्यांचा हुँचा की कन्या सुखिरा होस स्रेष्ट पूरुसंगा उसको बिभा होस तर हर माता पिताकी कन्या स्रेष्ट पूरुसके हाथ थाम देना एदी थामी बने पने पूर्ण सुखा पाउंचे नहीं बने कुने निस्चिन्ता रहन्ना जुन दुखको कुने समदान छाईना पिता माताको बसको कुरो होईना त्यो तेसलाई उनिहरका अगी बयान गरी दुखा गरावनामा लाभनाई केछारा आशी खुशी एक चक्रा नगर का निमती प्रस्तान गरें हमीले पितालाई प्रणाम गरेर भने हजुर चाहनों थेकी आर्य बर्त का स्रेष्ट बीर अजुर को ज्वाई बनुन तही बायो यसमा सबै आनन्तित छन मपनी चुँ अब हजुर को आशीरबाद मेरो पात प्रदर्शक बनोस पिताली सांत स्वर्म बाने धहेरी सहेरा करतेवे पालान गर्नो नई मनिश्वेका स्ट्रेष्ट दार्म हो जुन बोह्मिकायका निम्ति अग्रसर छो अब कुने कुरायका लागी पस्चताप नगर्नो एही होने छो धर्म रक्ष्या आशिट बाद दिन्चु पुत्री तिमी एसस्वी नहाओ तब कि जानना थे कि बार बार रुपांतरित भुमिकायमा मैली बिशम करतेवे को पालान गर्नो परने छा